नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे YouTube channel Sarkari Information में। मैं हूं राज। हम आपको आज बतलाने जा रहे हैं कि inter compartmental ka form को जो है आप कैसे भर पाएंगे, चाहे वो साइंस हो, आर्ट्स हो या फिर कॉमर्स या फिर कोई एक्स कैंडिडेट, उस फॉर्म को कैसे फिल कर पाएंगे हम आपको उस वीडियो में बतलाने वाले हैं। तो स्टेप बाय स्टेप आपको बतलाने जा रहे हैं। देखिए हमारे पास ये कुछ फॉर्म का फॉर्मेट पड़ा हुआ है, जहाँ से कि हम आपको बतलाएंगे कैसे कौन सा ये फॉर्म दिया जाएगा आपको स्कूल से, इस फॉर्म को आप कैसे भर कर देंगे अपने स्कूल या फिर कॉलेज में। सबसे पहले मैं बता दूं कि इस फॉर्म को डाउनलोड करना होगा और सबका जो है, जैसे साइंस का अलग है, कॉमर्स का अलग है और आर्ट्स का अलग है और एक्स कैंडिडेट का जो है साइंस आर्ट्स का और जो है वो अलग अलग है। इसको डाउनलोड करने के लिए नॉर्मली आपको गूगल पर आना होगा, वहाँ आके आपको लिखना होगा Sarkari Information डॉट कॉम। ये लिखने के बाद आपके पास इस तरह का वेबसाइट खुलकर आ जाएगा। आने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है, आप फ़ोन या फिर कहीं भी डाउनलोड कर सकते हैं इसको। नीचे स्क्रॉल करना है, एडमिशन और एजुकेशन वाले सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएगा टॉप पे। हालांकि जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद देखिए इस पर लिखा हुआ आ रहा है, नीचे जब स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, जैसे इसको हम पढ़कर दिखा देते हैं कि bihar board 12th compartmental exam date 2022, inter compartmental exam form 2022 download PDF। चलिए सब लोग पीडीएफ का इंतजार करते हैं फॉर्म यानी डाउनलोड करने के लिए। नीचे स्क्रॉल करिएगा तो इसके विषय में बारीकी से जानकारी दिया गया, आपको पढ़ना है पढ़ लीजिए, अन्यथा इसको छोड़ दीजिए। बिल्कुल नीचे स्क्रॉल कर लीजिए और करने के बाद सबसे नीचे, सबसे नीचे आपको, आपको मिल जाएगा फॉर्म नेम और form link, जहां से कि आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे रेगुलर है, अगर आप पहली बार एग्जाम दिए थे ट्वेल्थ का तो उसके लिए रेगुलर हो गए। अगर आप दो बार दूसरी बार आप एग्जाम दे रहे हैं टेन प्लस टू का तो आप यहाँ से साइंस आर्ट्स के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। सबको डाउनलोड पे क्लिक करेगा और आपका जो है फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी फिलहाल जो है आपको जो भी आप, अ, साइंस से हैं, आर्ट्स से हैं या फिर जिससे भी सब, जिस भी सब्जेक्ट से हैं, आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। हालांकि इसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे ताकि आप जाके अपने से खुद से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब आपको बतलाते हैं कैसे फॉर्म फिल करना है। ये आ गए, ये हमारे पास फॉर्म का फॉर्मेट है, जहां आपके सबसे टॉप पे लिखा हुआ है Bihar school examination board Patna, online examination application for intermediate annual exam 2022। परीक्षा आवेदन केवल अंग्रेजी के बड़े अक्षर यानी कि ब्लॉक लेटर, याद रहे कि ब्लॉक लेटर को हम बोलते हैं बड़े अक्षर, कैपिटल लेटर में कैपिटल को ही ब्लॉक लेटर बोला जाता है। भरें, प्रत्येक शब्द के बीच में एक बॉक्स खाली रखें। परीक्षा आवेदन पत्र सभी विवरण केवल सूचीकरण, देखिए सूचीकरण पत्र, प्रमाण पत्र, रजिस्ट्रेशन स्लिप के अनुसार भरें। चलिए ठीक है, यहाँ पे न्यू कोर्स दे रखा है और फैकल्टी में यानी कि संकाय जो है वो साइंस का है। हम जो अभी आपको बतलाने जा रहे हैं वो साइंस का जो फॉर्म है कैसे फिल करना वो बतला रहे हैं, लेकिन जो बतलाएंगे हूबहू उस तरह से कॉमर्स का भी भराएगा और उसी तरह से हूबहू जो है आर्ट्स का भी भराएगा और साथ में एक्स कैंडिडेट का भी भराएगा। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे एक नंबर से। एक नंबर में क्या करना है, कोड ऑफ द कॉलेज, यानी जिस भी आप कॉलेज से उसका स्कूल कोड होगा, कॉलेज कोड आपके एडमिट कार्ड पे मेंशन होगा जो स्कूल कोड होता है, यानी कि code, roll, roll code, roll number जिसको बोलते हैं, यानी रोल कोड आपको यहाँ डाल देना है। आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा आर से शुरू होगा, यहाँ पे आर देना है, उसके बाद जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ देना है और उसके बाद लास्ट में आप बीस इक्कीस उन्नीस जो भी आपका है ईयर वो डाल देना है।
फिर बोला जाता है यहाँ पे तीन नंबर में name of the college, English में लिखना है। आपको याद रहे कि ब्लॉक लेटर यानी बड़ा सारा जो है सारा का सारा कैपिटल, कैपिटल में देना। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ कैपिटल में कैसे देना है। नॉर्मली जैसे कि आप जान लीजिए कि कैपिटल में कैसे देना है। आपको यहाँ पे जैसे ये आए तो आपको यहाँ पे ए जो देना है बड़ा में देना है, याद रहे, ठीक है। ए देना है ऐसे कर, ये छोटा में नहीं, जो कि बिल्कुल ए में भरा होना चाहिए, बिल्कुल इस तरह से। तो आप इस तरह से डालेंगे आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। चलिए अब आपको हम बतलाते हैं करना क्या है। नॉर्मली जो ये तो हो ही गया, अब हम आपको दिखला देते हैं यहाँ पे जो भी आपका कॉलेज का नाम है इसको आप यहाँ से भर लेंगे। बिल्कुल यहाँ पे देखिए बॉक्स वाइज बॉक्स दिया है और कैपिटल बड़े अक्षर में ही भरेंगे। अब आता है चार नंबर में स्टूडेंट का नाम। जो भी आपका नाम है, आपके जो एडमिट कार्ड है उस पर तो मेंशन होगा ही, आपको वो नाम यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे डाल देंगे यहाँ पे चार नंबर में। पाँच नंबर में आपके पिता का नाम है वो डाल देना है, वो डाल देंगे। पाँच नंबर देख सकते हैं आप बिल्कुल। और याद रहे, जैसे सपोज कर लीजिए कि आपके पिता का नाम नंद किशोर है तो यहाँ पे डालेंगे एन ए एन डी, उसका किशोर है तो फिर स्पेस एक बॉक्स को छोड़ देंगे, फिर किशोर लिखेंगे। अगर आपका नाम राहुल है तो लिखना है R A H U L, उसका एक एक बॉक्स छोड़ के फिर तब कुमार लिखेंगे। ऐसा नहीं कि चिपका के ये एक बगल से लिख दिया, ऐसा नहीं करना है। चलिए ये तो हो गया पाँच नंबर तक क्लियर हो गया, यहाँ तक समझ गए होंगे। अब यहाँ आता है छः नंबर में आप मेल है या फिर फीमेल, उसमें आपको टिक मार्क सही का निशान लगा देना है। चलिए हम वो भी आपको लगा के दिखा देते हैं कैसे लगाना है। बिल्कुल जैसा आपको हम बतला रहे हैं वही करना है आपको, और कुछ नहीं करना है। चलिए देखिए यहाँ पे जो आपको इस कुछ इस तरह जो भी होंगे आप उसको ऐसे टिक मार्क लगा देना है अगर जो भी है। उसके बाद मैरिड अनमैरिड जिसमें भी है, अगर आप मैरिड हैं तो येस करें, अदरवाइज आप इसको नो पे, तो हम अभी नो है इसको नो पे से टिक लगा देंगे। अब आता है आठ नंबर में कैटेगरी, ये देख सकते हैं आप कैटेगरी का ऑप्शन दे रखा है कैटेगरी का, तो इस कैटेगरी को भरना है। आप किससे आते हैं, general, EBC, BC, SC, ST. अब देखिए जनरल वाले तो लोग समझ जाएंगे हम जनरल में हैं, एससी एसटी भी समझ ही जाते हैं, लेकिन फंसता कौन है, ओबीसी वाले। ओबीसी वाले को जो है बहुत ही दिक्कत होता है ओबीसी वाले को कि आप बीसी वन में है या फिर बीसी टू में। नॉर्मली क्या करना, देखिए मैं आपको समझा देता हूँ। बीसी वन बराबर बी सी वन बराबर जो है होता है ई बी सी और बी सी टू बराबर होता है बी सी। तो याद रखिएगा कि बी सी वन बराबर होता है ई बी सी और बी सी टू बराबर होता है बी सी। अब आता है यहाँ पे देखिए, अब जो अगला है नौ नंबर में आपको वो बतला देते हैं हम। अब देखिए नौ नंबर में जो है ये डेफिनेट यानी कि सक्षम है या फिर नहीं, तो इसको आप इसको नो ही कर दीजिए। अब उसके बाद यहाँ आता है आप अगर आप विकलांग हैं, विजुअली कुछ रहा है यहाँ पे जैसे देखते हैं ये है अगर, तो वो आप डाल सकते हैं, तो वो आप देख लें, अगर आप विकलांग वगैरह इसमें आप यस नो कर लेंगे। अब आता है ग्यारह नंबर में मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको डालना है मोबाइल नंबर। याद रहे मोबाइल नंबर नाइन वन से शुरू नहीं करना है, होता कि स्टार्टिंग में नाइन वन लगा देते हैं, ऐसा नहीं करना है। आपका जो टोटल का टोटल टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है वो लिखना है। आधार नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। आपका जो ईमेल आईडी है वो लिखना है। उसके बाद याद रहे यहाँ पे लिखा हो if you required if may be change letter on, अगर आपको रिक्वायर्ड है कि आप लेटर जो लिखिएगा बड़ा छोटा छोटा कैपिटल स्मॉल वो आप छोटा बड़ा यहाँ पे कर सकते हैं। अब आता है यहाँ पे चौदह चौदह नंबर में स्टूडेंट कैटेगरी।
सबसे चीज़ जो बड़ी चीज़ है यहाँ पे आता है रेगुलर, एक्स रेगुलर, इम्प्रूवमेंट, उसके बाद प्राइवेट, compartmental और क्वालिफाइंग। देखिए इंप्रूवमेंट जो है आप दे सकते हैं, इंप्रूवमेंट मतलब होता है नंबर, इसका देखिए इंप्रूवमेंट मतलब ये लगता है कि नंबर बढ़ाना है उसके लिए। और रेगुलर वाला जो है समझ रहे हैं रेगुलर को नहीं होगा, ये आप एक्स एक्स रेगुलर, अगर आप एक्स रेगुलर हैं तो वो भी आप नहीं भर सकते हैं। तो नॉर्मली आपको जो है यहाँ पे compartmental पे क्लिक कर देना है, यहाँ पे ऐसे करके टिक लगा दीजिएगा तो आपका compartmental ka form इस तरह से हो जाएगा। पंद्रह नंबर में बोला है मैट्रिक यानी कि पासिंग बोर्ड का नाम, आपने मैट्रिक जो किया है किस बोर्ड से किया है उस बोर्ड का नाम लिखना है। याद रहे कि आप जो है bseb मत लिखिएगा, अगर आप bihar board से तो बिल्कुल पूरा नाम लिखिएगा, बिहार जो है बोर्ड पूरा लिखिएगा, bihar board एग्जामिनेशन बोर्ड वो लिखिएगा। उसके बाद डिटेल्स बोला जाता है टेंथ का देने के लिए, तो नॉर्मली यहाँ पे अपना रोल कोड, रोल नंबर और पासिंग ईयर डालना है। आपका रोल कोड आपको रोल नंबर सबका पता होगा, आपके एडमिट कार्ड में मेंशन होगा या फिर आपके मार्कशीट में टेंथ वाले में। अब यहाँ सत्रह नंबर में कि अगर आप compartment में अगर आप फॉर्म भरा भर रहे हैं तो आपके एडमिट कार्ड में जो भी ट्वेल्थ के एडमिट कार्ड में जो भी रोल कोड रोल नंबर है उसको आपको यहाँ भर देना है, रोल कोड रोल नंबर और यहाँ पे पासिंग, ये आपका फॉर्म हो जाएगा खत्म। लेकिन आइए थोड़ा सा ऊपर आपको हम बताते हैं यहाँ पे करना क्या है। यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे देखिए बोला है कलर फोटोग्राफ और plain white light green background. चलिए यहाँ पे किसी भी तरह का फोटो आप डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है, थोड़ा सा लाइट कलर का होना चाहिए, कोई इशू नहीं उसके लिए। और यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर देंगे। उसके बाद आपका जो है फर्स्ट पेज हो जाएगा कंप्लीट। और दूसरी पेज में अब आते हैं जो कि मेन चीज़ है। अब यहाँ पे subject details, compulsory subject group total 200 marks का जो होता है इसमें आपको टिक मार्क करना है। तो आप जिस भी सब्जेक्ट में फेल हैं आपको वहाँ पे जो है एक टिक लगा देना है, ऐसे जो ये बॉक्स बना हुआ है इसमें आपको टिक लगा देना है जिस भी सब्जेक्ट में आप फेल हैं नॉर्मली। अब आता है यहाँ पे जो है 300 नंबर का, ये देख सकते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, इसमें भी यानी कि कुल मिलाकर आप जिसमें भी आप फेल हैं उसको आपको टिक कर देना है। अब ये एडिशनल है, अगर आपने एडिशनल सब्जेक्ट में से अगर इसमें से कोई भी सब्जेक्ट लिया है तो उसमें आपको टिक मार्क कर देना है। चलिए ये तो हो गया क्लियर आपका। अब 19 नंबर में आता है एड्रेस। एड्रेस आप खुद से भरेंगे, एट पोस्ट जो भी होता है या फिर विलेज डाल के आप इसको भर सकते हैं। याद रहे कि कैपिटल लेटर में ही भरना है। अब आता है मेरे द्वारा परीक्षा आवेदन में भरा गया सभी विवरण सही है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है स्टूडेंट सिग्नेचर इन हिंदी। आपके जो अगर आप एक छात्र हैं, आप खुद का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको यहाँ पे हिंदी में करना है और यहाँ पे इंग्लिश में। यहाँ पे आपके पेरेंट्स यानी कि गार्जियन, पिता माता जो भी है उसका नाम आपको उनका करना है। और यहाँ ये जो है या आपके स्कूल के जो प्रिंसिपल होंगे यानी कि हेड मास्टर वो करेंगे या फिर जो भी हैं यानी कि सबसे हेड जो होंगे वो यहाँ पे सिग्नेचर मोहर करेंगे। और यहाँ पे लिखा हुआ है परीक्षा आवेदन में उपयुक्त अंकित विवरण को मिलान संस्था के अभिलेख सूचीकरण पत्रक, पत्र से कर लिया गया है, जो सही है। यानी कि ये पढ़ने ये करने के बाद ही यहाँ पे signature of seal of principal का सिग्नेचर मोहर होगा। तो इस तरह से जो है आप फॉर्म को भर सकते हैं अपना compartmental form को। उम्मीद करते हैं आपको ये मेरा जो वीडियो है सही लगा होगा। इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आज ही आप हमारे लाल बटन चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाल बटन दबाकर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and love you.